नमस्कार, नया घर कैसे बनाए पार्ट टू में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पार्ट वन में हमने देखा कि घर का फाउंडेशन हम किस तरीके से बनाते हैं। यदि आप नया घर बना रहे हैं तो पार्ट वन जरूर से जरूर देख लीजिएगा, जिससे आप भी एक भूकंप रोधी फाउंडेशन बना सके। तो चलिए पार्ट टू में हम देखते हैं कि घर का कॉलम हमें किस तरीके से बनाना चाहिए, कॉलम बनाते समय कितने एमएम की स्टील का उपयोग करना चाहिए और स्टील में कुछ इस तरीके से जो रिंग लगती है, इस रिंग को बनाते समय एक रिंग से दूसरे रिंग के बीच की डिस्टेंस कितनी रखनी चाहिए और कॉलम का साइज़ क्या होना चाहिए और इसके साथ साथ कॉलम बनाते समय हमें concrete ratio क्या रखना चाहिए और कॉलम को मजबूत से मजबूत बनाने के लिए हमें किन किन गाइडलाइन का पालन करना चाहिए। चलिए एक एक करके फुल इन्फॉर्मेशन आप सभी से शेयर करते हैं। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से बस छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे हम आगे भी मिलते रहें। फर्स्ट पॉइंट की बात करें, यदि आप ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो आपको कॉलम का जो साइज है वो नाइन इंच रखना चाहिए। और यदि आप ground floor, first floor, second floor इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो आपको जो कॉलम का साइज है वो nine inch by twelve inch रखना चाहिए। नेक्स्ट कॉलम बनाते समय यदि हम स्टील की बात करें तो नाइन इंच के कॉलम में आपको कुछ इस तरीके से चार स्टील बार का उपयोग करना चाहिए और स्टील की जो थिकनेस है, मोटाई है, जो डाया है, उसको ट्वेल्व एम एम रखना चाहिए। ट्वेल्व एम एम को यदि हम सूत में बात करें तो चार सूता की सरिये का उपयोग करना चाहिए। नेक्स्ट कॉलम में आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके से जो रिंग लगती है, एक रिंग से दूसरे रिंग के बीच की जो डिस्टेंस है आपको ज़्यादा से ज़्यादा छः इंच रखना चाहिए। और रिंग बनाते समय आपको इस तरीके से प्लेन स्टील का उपयोग नहीं करना चाहिए। इस स्टील की जो पकड़ होती है वो कंक्रीट के साथ बहुत ही कमज़ोर होती है, इसलिए रिंग बनाते समय हमेशा आपको ऐसी स्टील का उपयोग करना है जिसमें कुछ इस तरीके से रिब यानी कि पट्टियां बनी हो, क्योंकि इन पट्टियों का मेन उद्देश्य यही होता है कि ये कंक्रीट के साथ अच्छी पकड़ बनाती हैं। तो इस बात को आप नोट कर लीजिए कि रिंग बनाते समय कभी भी प्लेन स्टील का उपयोग नहीं करना चाहिए। और कॉलम बनाते समय कॉलम के नीचे का ये जो लेंथ है ये आपको 30 सेंटीमीटर से कम नहीं रखना है। और कॉलम को जब आप फाउंडेशन के साथ कनेक्ट करेंगे, यानी कि फाउंडेशन पर जब आप कॉलम को रखेंगे, कॉलम स्टील को रखेंगे, तो इसका जो बैलेंस है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। सेकंड, यदि आप ग्राउंड फ्लोर, फर्स्ट फ्लोर और थर्ड फ्लोर इस ऊंचाई का घर बना रहे हैं तो आपको कॉलम में सिक्स स्टील बार का उपयोग करना चाहिए। आप ट्वेल्व एम एम की छः स्टील बार का यदि उपयोग करते हैं तो भी किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं आएगी। नेक्स्ट, यदि हम एक मजबूत concrete ratio की बात करें तो कॉलम बनाते समय आपको वन वन टू रेशियो का कंक्रीट उपयोग करना चाहिए, जिससे आपका कॉलम बहुत ही ज़्यादा मजबूत बने। वन वन टू का मतलब वन बैग आपका सीमेंट हो गया, वन बैग आपका सैंड हो गया और टू बैग आपका एग्रीगेट यानी कि गिट्टी हो गया। नेक्स्ट कॉलम बनने के 24 घंटे बाद आपको कुछ इस तरीके से कॉलम की डिशटरिंग कर लेनी है और डिशटरिंग करने के बाद तुरंत इस तरीके से जूट का बैग लपेट देना है। जूट का बैग लपेट के कम से कम आपको सेवन डेज यानी कि सात दिन तक तराई करनी है।
यदि आप तराई अच्छे से नहीं करेंगे तो आपका जो कॉलम है वो पर्याप्त मजबूत नहीं बनेगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कॉलम बनाते समय आपको किन किन बातों का ध्यान देना चाहिए। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके, बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को शेयर कर दीजिए। अपना ख्याल रखिए और अपने मम्मी पापा का अपने से भी ज़्यादा ख्याल रखिए। इसी भाव के साथ आप सभी से विदा लेते हैं। धन्यवाद।